नमस्कार, रानी किचन में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ मटर का पराठा। मटर का पराठा तो आपने बहुत से खाए होंगे, पर मैं बहुत ही सिंपल तरीके से पराठा बना रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। दोस्तों, अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो सबसे पहले मैंने गैस पे चढ़ा दिया है कढ़ाई। अब गैस को हम ऑन कर देंगे। तो गैस को मैंने ऑन कर दिया है, कढ़ाई गर्म होने देते हैं। अब मैं डाल रही हूँ इसमें तेल। तेल हम ज़्यादा नहीं इस्तेमाल करेंगे, एक चम्मच मैं तेल डाल रही हूँ। अब मैं डाल रही हूँ इसमें हींग। हींग आपको पसंद है तो डालें, नहीं तो ना डालें। अब मैं डाल रही हूँ इसमें एक चम्मच जीरा। अब मैं डाल रही हूँ इसमें अदरक। मैंने इसको दरदरा कूट लिया है फ्रेंड, मैं अदरक को डाल दे रही हूँ इसमें। इसी के साथ डालूँगी हरी मिर्च। आठ दस मैंने हरी मिर्च को बारीक काट लिया है, इसको भी डाल दे रही हूँ इसमें। अब इसको मैं चला दे रही हूँ फ्रेंड। अब मैं डाल रही हूँ इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर एक चम्मच डाल देते हैं इसमें, और थोड़ा सा आधा चम्मच से भी कम गरम मसाला। अब मैंने यहाँ पे देखिए लहसुन का पत्ता लिया है, ये हरा लहसुन है फ्रेंड, तो मैं इसको डाल दे रही हूँ। इससे स्वाद हमारा बढ़ जाएगा पराठे का। और अभी मैं आधा धनिया का पत्ता डाल दे रही हूँ और थोड़ा सा हम रख देंगे बाद में डालने के लिए। अब मैं इसी के साथ डाल दे रही हूँ ये मटर। मैंने ढाई सौ ग्राम मटर लिया हुआ है, तो इसको भी डाल दे रही हूँ। अब डाल देंगे नमक इसमें स्वाद के अनुसार। अब फ्रेंड इसको अच्छे से हम चला देंगे। अब इसको ढक करके हमें पकाना है। मैं डाल दे रही हूँ थोड़ा आधा कप इसमें पानी और इसको ढक करके पका देंगे। ढक दे रही हूँ फ्रेंड और इसको पकने देते हैं। तो फ्रेंड चेक कर ले रही हूँ। तो देखिए हमारा मटर जो है अच्छे से पक गया है, बिल्कुल नर्म हो गया है। ये देखिए, अब इसको ठंडा होने देते हैं। गैस को बंद कर दे रही हूँ। अब इसे ठंडा होने देते हैं। तो फ्रेंड देखिए मटर हमारा ठंडा हो गया है। मैंने लिया है मिक्सी का जार, मैं इसमें डाल दे रही हूँ इसको। देखिए मैंने डाल दिया है, इसको पीस ले रही हूँ।
ये देखिए फ्रेंड, मैंने एक पीस लिया है, इसको निकाल ले रही हूँ। मैंने लिया इसमें थोड़ा सा हरा धनिया, काट लिया है बारीक, इसको मिक्स कर देंगे इसमें। तो फ्रेंड, मैं आटा तैयार कर ले रही हूँ। तो मैंने लिया है यहाँ पे गेहूँ का आटा। अब मैं डाल रही हूँ इसमें नमक और थोड़ा सा इसमें डाल देंगे रिफाइंड ऑयल एक चम्मच। इसको अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। मिक्स करना बहुत ज़रूरी है। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका नरम डो तैयार कर लेंगे, बिल्कुल चपाती की तरह। तो देखिए मैंने आटा लगा दिया है फ्रेंड। अब मैं इसमें लोई तोड़ ले रही हूँ। देखिए मैंने इतना बड़ा लोई ले लिया है, दो नींबू के बराबर। थोड़ा सा इसमें सूखा आटा लगा लूँगी। इस तरह फैला लेंगे। मैं इसको बेल ले रही हूँ फ्रेंड। मैं एक नींबू के बराबर इस तरह से देखिए मटर का जो मैंने बनाया मिश्रण, इसको ले लेंगे और इसको इस पर रख के मैं इसको बना दे रही हूँ इस तरह से। इसको अच्छे से बंद कर देंगे। देखिए ये बंद हो गया। अब मैं लगा ले रही हूँ थोड़ा सा सूखा आटा फ्रेंड, और इसको हम बेल लेंगे इस तरह से धीरे धीरे। तो देखिए फ्रेंड, मैंने पराठे को बेल लिया है। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पे मैंने तवा चढ़ा दिया है, तवा गरम हो गया है तो मैं पराठा डाल दे रही हूँ। अब मैं इसको पलट दे रही हूँ। तो दोनों तरफ से अच्छा सीख गया है। तो मैं इसमें तेल लगा ले रही हूँ। घी तेल जो भी आपको पसंद हो लगा सकते हैं। इसको पलट दे रही हूँ। देखिए फ्रेंड, कितना अच्छे से फूल रहा है। इसको पलट दे रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड, हमारा पराठा दोनों तरफ से अच्छे से सीख गया है। तो मैं इसको निकाल ले रही हूँ और इसी तरह से सारे पराठे मैं बना ले रही हूँ। तो देखिए मैंने दूसरा पराठा भी डाल दिया है।
तो ये देखिए, ये भी पराठा अच्छे से सीख गया है, मैं इसको उतार दे रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारा जो है मटर का पराठा बन करके बिल्कुल तैयार है। मैं आपको एक तोड़ के दिखा दे रही हूँ। बहुत ही सुंदर बन के तैयार हुआ है, देख सकते हैं। तो आज की हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएँ। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।